मैं वेलकम करते हूं आप सब लोग को Mr. Civil Engineer YouTube चैनल में और आज हम लोग बात करने वाले हैं रेंजिंग के बारे में रेंजिंग होता क्या है किस तरीके से करते हैं और इसकी कितनी टाइप्स हैं चलिए शूरू करते हैं डाइजिंग की formal definition है जभी कभी सर्वेय हो रहा होता है जब हम कभी चैनिंग कर रहे होते हैं चैन लाइंस के जरी इंसमें के षिर नहीं हाती यह हमारी टेब्स ही जह वो लंबे डिस्टंस के दो रखान सीधी नहीं होती तो line को सीधा करने के लिए चाहे वो chain की हो या tape की हो इसको बिलकुल straight बनाने के लिए एक method यूज होता है जिसको हम ranging केते हैं अब यह method ranging rods की मदद से होता है अब यहां पर ranging की two types हैं एक direct ranging होती है और एक direct ranging होती है direct ranging की यहां पर बात कर लेते हैं तो direct ranging और यह method तब यूज होता है जब both the edges of line are visible जब यह दोनो एक ही plane के उपर हो और surface यहां पर हमारे पास level हो तो यहां पर ranging करने से पहले दोनो points के उपर let's say यहां पर हम कह देते हैं A और B line है इसको हमने range करना है तो इसको range करने के लिए पहले हम दोनों points के उपर ranging rods को लगाएंगे इसके बाद हम यहां पर station points बनाएंगे और यहां पर हम pegs लगाएंगे जब दोनो A और B points के उपर pegs लग जाएंगे तब A points से कुछ distance आगे हम एक ranging rod को fix करेंगे इसी तरीके से एक और ranging rod को थोड़े distance के बाद पर fix करेंगे और इसी तरीके से एक और ranging rod को fix करेंगे बेन ranging rods का जो आपस में फासला होगा वो 100 feet से कम होगा और पहले station से भी first ranging rod का फासला जो है वो 100 feet से कम होगा इसके बाद station A से पीचे 6 foot के उपर एक observer को खड़ा कर दिया जाएगा जो के इन तमाम ranging rods को देखेगा अपनी आई साइट की मदद से अगर उसको आई साइट में तमाम ranging rods एक ही नज़र आ रहे होंगे इसका मतलब है कि line सीधी है अगर उसको ये बागी सारे ranging rods नज़र आ रहे हों तो इसका मतलब line टेड़ी है तो वो अपने हाथ के इशारे से इन सब को एक सीध में लेकर आएगा तो जब ये सब एक सीध में आ जाएंगे तो line straight हो जाएगी So this is the simplest method of ranging ये सबसे असान तरीका है और बहुत कम खर्च तरीका है Line को straight करने के लिए हमारे service के अंदर तो ये method था direct ranging का तो civil engineers आज के इस शौट सी 2 minutes की वीडियों हमने सीखा Ranging के बारे में Line को सीधा करने के बारे में अगर आपको वीडियो बसंद आई है वीडियो को like जरूर कीजेगा और इस किसम की अगर आप मज़ीद भी समय जनरे को सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को subscribe कर ले क्योंकि हम सीखेंगे तो ही आगे बढ़ेंगे